क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में क्या दिया है, sector of radius ten point five centimetre with central angle one twenty degree is folded to form a cone by joining two bounding radii of the sector. कहने का मतलब है कि पहले एक ऐसा करके था टेन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ये एंगल कितना है आपका वन ट्वेंटी डिग्री। इसको जब हम कोन बनाएंगे ना, तो कोन बनाएंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए ये जो आपका लेंथ है जिसको लैटरल हाइट बोलते हैं, ये कितना हो जाएगा, ये तो रेडियस हो जाएगा टेन पॉइंट फाइव। अभी बात ये है कि ये जो रेडियस होगा ना आर, ये क्या होगा, देखिए कैसे निकालेंगे। तो जो आर्क का लेंथ है ना, आर्क का लेंथ हो जाएगा इसका बेस का सरकमफेरेंस। अगर ये आर्क ए बी है तो ए बी आर्क कितना होगा, pi r theta by one eighty degree होता है। पाई आर का वैल्यू कितना हो गया है टेन पॉइंट फाइव, थीटा है one twenty degree divided by one eighty degree. तो six into two, six into three, यहाँ से कितना आ गया थ्री पॉइंट फाइव ऊपर चला जाएगा ना, तो तो सेवन सेवन पाई हो गया है ए बी आर्क का वैल्यू। अगर ए बी आर्क का वैल्यू सेवन पॉइंट फाइव है और हमने बोला कि यही आर्क जो है नीचे सरकमफ्रेंस बन जाएगा बेस का, तो टू पाई are का वैल्यू सेवन पाई होना चाहिए, तो आर का वैल्यू कितना हो गया सेवन बाई टू, जिसको आप थ्री पॉइंट फाइव भी बोल सकते हो। तो ये आर्क का वैल्यू हो गया है सेवन बाई टू। अभी आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन में क्या बोला है कि हमें इसका वॉल्यूम चाहिए। वॉल्यूम के लिए ये तो हाइट निकालना पड़ेगा, हाइट कैसे आएगा, तो यहाँ पे आपको एक राइट ट्रायंगल दिख रहा है जिसमें इक्कीस बाई टू है, ये है आपका सेवन बाई टू। तो ये कितना हो जाएगा, अगर आप मल्टीप्लिकेटिंग फैक्टर से जाएंगे तो ए वन है, ए थ्री है, तो इधर कितना आ जाएगा टू रूट टू आना चाहिए। टू रूट टू का मतलब क्या होता है, मीन्स थ्री का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, तो रूट एट आएगा, तो टू रूट टू आ जाएगा। इन रियलिटी एच का वैल्यू कितना हो जाएगा two root two into seven by two, मतलब कि सेवन रूट टू हो गया। वॉल्यूम निकाल ले, वॉल्यूम हो जाएगा one third of pi r square h, मतलब कि वन थर्ड ऑफ पाई का मतलब ट्वेंटी टू, पाई के प्लेस पे पाई ही रखा है, पाई लिख लेते हैं। आर स्क्वायर का मतलब फोर्टी नाइन बाई फोर और एच का मतलब हो गया सेवन रूट टू। तो कितना आ रहा है, नीचे तो ट्वेल्व आ जाएगा, फोर्टी नाइन इंटू सेवन कितना आ जाएगा three forty three root two pi centimetre cube. सही आंसर क्या होगा three forty three root two pi by twelve. तो ये है ऑप्शन नंबर डी। उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए क्वेश्चन के साथ।